आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एकदम नई रेसिपी, बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी। तो इसको बनाइएगा ज़रूर अपने घर पे। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel cooking with Archu में आप सभी का स्वागत है। ये रेसिपी बनाने में आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है मैदा। तो जितना आपको आवश्यकता है उसी हिसाब से मैदा आप ले सकते हैं, कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक अपने स्वाद अनुसार आप इसमें डाल सकते हैं। नमक अजवाइन मैंने डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा आयल। तो दो बड़ा चम्मच हम इसमें आयल डाल देंगे। अब अपने हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो इसको अच्छे से खस्ता कर लेना है। कुछ देर ऐसे ही मिलाते रहेंगे हम। तो देखिए ये अच्छे से खस्ता हो गया है। तो पहले हम थोड़ा सा हाथों में लेकर देखते हैं। तो देखिए अच्छे से ये बंध रहा है, खस्ता हो गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसको गूँथ लेंगे। तो पहले ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा सा ही पानी डालें। अब अपने हाथों से ही हम इसको मिक्स कर रहे हैं। तो पानी कम लग रहा है, थोड़ा सा हम और डाल देते हैं। तो बस इसे अच्छे से हम गूँथ लेंगे। आटा एकदम रेडी है, मैंने अच्छे से गूँथ लिया, एकदम मुलायम सॉफ्ट आटा तैयार है। तो बस ऐसे ही आपको गूँथ लेना है। अब इसको हम रख देंगे। अब हम आटे की लोइयाँ बना लेंगे। तो पहले हाथों से ऐसे लंबा कर लेते हैं। अब इसकी हम छोटी छोटी लोइयाँ कर लेंगे। बहुत बड़े साइज़ का हम नहीं करेंगे, एकदम मीडियम साइज़ का। तो देखिए इसमें पांच लोइयाँ हो गया है। अब सारा हम रख देंगे और एक ले लेंगे। अब इसको गोल गोल घुमा के बस हल्के हाथों से हम दबा देंगे। अब हम इसे बेल लेते हैं। तो एकदम पूड़ी के जैसे आपको बेलना है, बस थोड़ा बड़ा आपको बेलना है। पहले हम बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बेलेंगे, एकदम मीडियम साइज़ का। तो बस ऐसे ही आपको बेलना है। आप देख सकते हैं इतना ही पतला रखना है आपको। अब इसको हम रख देंगे एक प्लेट में और दूसरा वाला भी हम बेल लेते हैं। तो एक लोई मैंने फिर से लिया है, उसको ऐसे गोल गोल घुमा के फिर दबा देंगे। तो लोई बनाकर हम इसको बेल लेंगे। तो जब भी आपको कोई टेस्टी crispy nashta खाने का मन करे तो आप इसे बनाइएगा ज़रूर से और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए मैंने बेल लिया है, ऐसे आपको सारा बेल कर रख लेना है। एक मैंने ले लिया है। अब इस पर हम लगाएंगे आयल। तो इसके ऊपर हम आयल लगा देंगे और फिर उसके ऊपर हम पूड़ी रख देंगे, मतलब जो बेला है उसे हम रख देंगे। तो ऐसे लगाते रहेंगे और एक एक करके रखते रहेंगे। तो मैंने इसके ऊपर रख दिया है। अब हल्के हाथों से हम इसको दबा देंगे साइड से और बराबर कर देंगे चारों तरफ से।
अब हम फिर से ऑयल लगा देंगे। तो पूरे में आपको लगा देना है। अब हम फिर से रख देंगे। तो ये तीसरा मैंने रख दिया है और इसको फिर से हम दबा देंगे थोड़ा थोड़ा। अब फिर से मैंने ऑयल लगा लिया इस पर और एक पूड़ी हम और रखेंगे, मतलब जो बेला है मैंने उसको रख देंगे। तो चार मैंने रख दिया है। अब इसको हम थोड़ा दबा देंगे, फिर हल्के हाथों से हम बेल लेंगे। तो बस अच्छे से आपको बेल लेना है, बस इसको थोड़ा बड़ा ही बेलना है और पतला बेलना है। तो देखिए ये छोटा पड़ रहा है तो हम इससे हटा लेंगे। एक थाली मैंने लिया है, इसी पे हम बेलेंगे। थाली थोड़ा बड़ा है तो इस पर अच्छे से बेल जाएगा। तो इस पर मैंने रख लिया है, बेल लेंगे अच्छे से। तो ये मैंने बेल लिया है, ऐसे आपको बेल लेना है। अब एक चाकू मैंने लिया है, बीच से कट कर दिया है, फिर ऐसे मैंने कट कर दिया है। आपको देखते रहना कैसे कट करना है। तो इस तरीके से आप बनाकर सबको खिलाएंगे तो बहुत ही पसंद आने वाली ये रेसिपी है। आप अपने घर पे इसको बनाइएगा ज़रूर से, बहुत ही आसान है और जल्दी बन जाता है। तो देखिए मैंने कट कर लिया है, ऐसे आपको कट कर लेना। एक हम आपको निकाल कर दिखाते हैं, देखिए अब ऐसे हम निकाल लेंगे और बनाकर आपको दिखाते हैं कैसे बनाना है। तो एक मैंने रख लिया है, बस इसको फोल्ड करते जाइए, हल्के हाथों से हमें इसको फोल्ड करना है, लपेटना है इसको। तो देखिए ये बन गया है, बहुत ही इजी है, हर कोई इसे बना सकता है। तो ऐसे आपको सारा बना लेना है। तो सारा मैंने बनाकर रख लिया, आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो ये जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना खाने में भी अच्छा है। तो चलते हैं हम गैस की तरफ, इसको रख देते हैं। गैस पे मैंने पैन रख दिया है। अब इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो ऑयल को डाल देते हैं, इसको हम गर्म हो जाने देते हैं, उसके बाद हम फ्राई करेंगे। ऑयल एकदम गर्म हो गया है तो छोटा सा हम टुकड़ा डालकर देखते हैं कि ये तेल गर्म है या नहीं। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। तो इसे निकालने के बाद हम एक एक करके सारा डाल देंगे इसमें। तो देखिए प्लेट में मैंने सारा ले लिया है, अब एक एक करके हम डाल देंगे। तो जितना उसमें आ सकेगा उतना ही डालेंगे। सारा मैंने डाल दिया है इसमें। अब इसको चलाते रहेंगे, पलटते रहेंगे ताकि अच्छे से हो जाए। तो तुरंत आपको नहीं चलाना है, बस कुछ देर बाद इसको चलाना है। अब ये हो गया, अच्छे से हम इसको निकाल लेंगे। कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, खाने का मन कर रहा ना आपका भी। तो ऐसे आप भी अपने घर पे बनाइएगा। दूसरा वाला भी हम इसमें डाल देते हैं। और ध्यान रखना है गैस के फ्लेम को लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे इसको नहीं फ्राई करना है। इसको हम चलाते रहेंगे। देखिए ये भी हो गया, इसको निकाल लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो जो देखने में बढ़िया लगे वो खाने में सोचिए कितना अच्छा होगा। तो इसे निकाल कर हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और एक प्लेट मैंने लिया है, इसमें हम डालेंगे नमक और आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे काला नमक। तो इन सारी चीज़ों को हम चम्मच से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही चटपटा मसाला तैयार है। तो अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये रेडी है। अब इसको हम रख देंगे साइड में। और एक बाउल मैंने लिया है, इसी में हम इसको डालेंगे। अब हम जो मसाले तैयार किए हैं उसको इसमें डाल देंगे। तो इसे डालने से और भी चटपटा लगता है, खाने में टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। आप ऐसे ज़रूर बनाइएगा। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए कितना कुरकुरा बना है, टेस्टी बना है। आप इसकी आवाज़ सुने होंगे तो बहुत ही अच्छा है, अच्छे से मिक्स हो गया है। अब एक प्लेट में हम इसको निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये रेडी है खाने के लिए। बहुत ही टेस्टी crispy nashta तैयार है खाने के लिए। आप इसे रास्ते में कहीं जा रहे हैं तब भी आप इसे बनाकर ले जा सकते हैं। आप इसे घर पर भी बनाकर खा सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं या ऐसे भी इसको खा सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। Video pasand आई है तो like Share करें। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।